हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे से एक ऐसा नाश्ता जिसे कि खाने के बाद ना आप समोसा, ब्रेड चाप, पकौड़ी, कचौड़ी वगैरह आप खाना भूल जाएँगे। इतना ये अच्छा नाश्ता बन के रेडी होता है और हमेशा बनाना पसंद करेंगे। बच्चों के टिफ़िन के लिए भी आप यही बनाएँगे। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो यहाँ पे मैं एक कप ली हूँ आटा। तो हम क्या करेंगे, इसे आटे को बड़ा सा बर्तन में रख लेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे हम दो चम्मच सूजी। सूजी डालने पे ना ये बहुत क्रिस्पी और क्रंची बनता है। और यहाँ पे एक चम्मच में लाल मिर्च डाली हूँ, थोड़ा सा धनिया पत्ता है और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसमें डालेंगे दो तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल। डालने के बाद मोयम के लिए सभी को मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम दही वाला जो पानी है ना उसका हम इसका, उससे हम इसका आटा लगा लेंगे। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप थोड़ा सा इसमें नींबू भी निचोड़ के डाल सकते हैं। उसके बाद नॉर्मल पानी से भी इसका आटा लगा लें। तो मेरे पास था तो मैं उसी को डाल के देखिए यहाँ पे आटा मैं लगा के रेडी कर ली और उसे ढक के साइड पे रखी हूँ मैं। और यहाँ पे दूसरे बाउल में मैं ली हूँ दो चम्मच ये है आटा और इसमें कुछ सूखे मसाले हैं जैसे कि नमक है, थोड़ा सा धनिया पत्ता, हल्दी और थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च। डालने के बाद इसका घोल रेडी करके मैं साइड में रखी हूँ। यहाँ पे मैं चार आलू ली हूँ जिसका कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें मैं डालें थोड़ा सा धनिया पत्ता और दो हरी मिर्च और कुछ सूखे मसाले जैसे कि काली मिर्च, भुना हुआ जीरा, गरम मसाला और एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे चाट मसाला और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर चाट मसाला नहीं है तो आमचूर का पाउडर डाल सकते हैं। डालने के बाद हमारा मसाला भी रेडी हो गया। अब उसे हम साइड में रखें। अब आटा जो था वो हमारा सेट हो गया है। अब थोड़ा सा और मसल लेते हैं और इसका दो बड़ा लोई बनाएँगे हम और एक को साइड में रखते हैं और एक का बड़ा सा रोटी बेल के हम रेडी करेंगे। तो थोड़ा सा पहले सूखा आटा छिड़क लेंगे, उसके बाद हम इसका रोटी ज़्यादा रोटी के जैसा पतला नहीं बनाएँगे, थोड़ा सा मोटा ही बनाएँगे, लेकिन बड़ा सा रोटी हम इसे बना के रेडी कर लेते हैं पहले। तो देखिए ये हो गया है। अब हम साइड साइड से थोड़ा सा कटिंग कर लेते हैं ताकि अच्छी तरह से चौकोर बने। आप नहीं भी काट सकते हैं, ऐसे भी लगाइए तो कोई बात नहीं है, अच्छा ही बनता है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको शेप दे दी हूँ। अब क्या करेंगे, जो आलू को मैं मैश करके रखी थी ना उसे डाल देंगे। तो मैं दो लोई बनाई थी बड़ा सा, तो इसको भी दो भाग में मैं करके एक भाग मैं इसमें इस रोटी में लगा दी हूँ। और यहाँ पे थोड़ा सा केचप लगा दी हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा चटपटा सा टेस्ट बने। तो आप इसके जगह पे और दूसरी कोई चटनी है तो वो भी डाल सकते हैं। अब इसे हम इसे रोल करेंगे, थोड़ा सा टाइट हाथों से करेंगे और इसे इस तरह करके मोड़ते जाएंगे, रोल कर लेंगे हम इसे। तो देख सकते हैं इसी तरह करके।
इसमें जो एयर्स वगैरह है उसे हम जैसे कि बबल्स बन रहे हैं, एयर्स बबल तो वो सब हम निकालते हुए थोड़ा सा टाइट हाथों से इसे रोल कर लिए हैं। अब यहाँ क्या करेंगे, कटर से हम इसे आधा आधा इंच पे काट लेंगे हम। सभी को इस तरह करके काट के रेडी कर लेंगे। तो काटने के बाद मैं इस तरह करके इसे चिपटा कर देती हूँ तो इसमें बहुत अच्छा लेयर्स बन जाएगा, ये रोटी का लेयर्स बनेगा और इसमें जो स्टफिंग डाले हैं ना आलू का तो कितना चटपटा सा बनाई है तो उससे बहुत अच्छा ये बनता है। तो है ना इसे अगर आप आलू चाप बना रहे हैं तो उसका भी टेस्ट इसमें आ गया, समोसा का भी टेस्ट आ गया, ब्रेड चाप का भी टेस्ट आ गया। मतलब आलू के स्टफिंग से जो भी आप सामान बना रहे हैं वो सब का टेस्ट आपको इस स्नैक्स में मिल जाएगा नाश्ते में। तो देखिए यहाँ पे मैं सभी को बना के रेडी कर ली हूँ और जो एक और लोई बचा था ना उसे भी इसी तरह करके बना के रेडी कर लेंगे। अब इधर गैस पे ऑयल को रखी थी, वो गर्म हो गया है तेल। अब एक एक करके इस तरह डालेंगे घोल में और डालने के बाद कढ़ाई में डालेंगे, क्योंकि तेल भी हमारा गर्म है तो एक एक करके सभी को मैं डाल दी हूँ। अब एक साइड से पक गया था तो मैं इसे पलट दे रही हूँ। दोनों साइड से अच्छी तरह से हमें इसे पका लेना है। यकीन मानिए अब बहुत अच्छा लगेगा ये, अगर मेहमान वगैरह भी आए हैं ना तभी भी आप इस तरह आपको दुकान से लाने के, नाश्ता लाने का ज़रूरी नहीं है, आप इस तरह फटाफट बना के और उन्हें सर्व कर सकते हैं, या फिर आप चाय के साथ खा सकते हैं कभी भी, या बच्चों को लंच में भी दें इस तरह बना के, तो बहुत अच्छा नाश्ता बन के रेडी होता है। तो इसी तरह करके और जो बचे थे सभी को मैं बना के रेडी कर लेती हूँ। तो ये था मेरा गेहूँ का आटा का tasty और प्यारा सा नाश्ता। आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और अगर अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। और हाँ, नए दोस्त जो आते हैं ना चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और रेसिपी अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और इसे मैं टमाटर सॉस के साथ दिखाई हूँ, आप चाहें तो इसके लिए हरी चटनी बनाएं या कोई सा भी चटनी बनाएं, बहुत अच्छा ये चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी होता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हाँ, कमेंट ज़रूर कीजिएगा।